हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम आचारी बिल्कुल न्यू और अलग रेसिपी बनाएंगे जिसके सामने समोसा कचौड़ी सभी भूल जाएंगे। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है एक बर्तन और यहाँ मैं इसमें डालूंगी दो कप बेसन। यहाँ मैंने दो कप बेसन का यूज़ किया है
और यहाँ मैंने बारीक बेसन का यूज़ किया है, इसके लिए हम मोटे वाले बेसन का यूज़ नहीं करेंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी या आधा चम्मच हींग। ही यहाँ मैंने हींग का यूज़ किया है, तो आप इस रेसिपी को बनाने के लिए हींग का यूज़ ज़रूर करें। और अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन, जिससे हमारी रेसिपी और भी ज़्यादा फ्लेवरफुल बनेगी। और अब हम इस एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ मैंने तीखे के लिए लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया। और अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। सारे मसालों का फ्लेवर बैलेंस करने के लिए हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार हाफ टी स्पून नमक। और यहाँ मैंने एक कप पानी ली हूँ और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसे विस्कर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स करें, जिससे बेसन में लम्स नहीं रहेंगे और बेसन हमारा बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और आप देख सकते हैं बेसन हमारा काफ़ी थिक है, तो हम इसमें थोड़ा सा और पानी डालकर इसे अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से आप अगर विस्कर से बेसन का बैटर बनाएंगे तो आपका बैटर बहुत ही परफेक्ट और थिक कंसिस्टेंसी में इजीली बनके तैयार हो जाएगा। और आप देख सकते हैं बैटर हमारा बिल्कुल अच्छे से बनके तैयार हो गया है। और अब हम इसे साइड में रखेंगे। और यहाँ मैंने चार उबले हुए आलू ली हूँ और यहाँ मैंने आलू को अच्छे से छील ली हूँ। और अब हम इसे हाथों से इस तरीके से दबाते हुए मैश कर लेंगे। आप चाहे तो मैशर से भी इसे अच्छे से इस तरीके से मैश कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने हाथ से इसे अच्छे से मैश कर ली हूँ। और यहाँ मैंने एक मीडियम साइज के प्याज को अच्छे से बिल्कुल बारीक कट कर ली हूँ। हम इसे भी आलू में डालेंगे। और अब हम इसमें एक चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आमचूर पाउडर की जगह आप दो चम्मच नींबू का भी रस डाल सकते हैं। और आधा चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे। और अब हम इसमें फ्लेवर के लिए हाफ चम्मच भुना हुआ धनिया पाउडर ऐड करेंगे। और इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर डालना ऑप्शनल है। तीखे के लिए हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया की पत्ती ऐड करेंगे। और अब हम इसे मैशर से अच्छे से दबाते हुए सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो हाथ का भी यूज़ कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ मैं मैशर से इसे अच्छे से दबाते हुए
मिक्स कर लेंगे, जिससे आलू में मसालों का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा।
मसाले में स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे।
और हाँ दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लग रही हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मैं आपके लिए ऐसी इजी और इंस्टेंट रेसिपी लाती रहूँगी। और आप देख सकते हैं यहाँ मैं स्पैचुला से आलू को मसालों में अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। तो हमारे आलू के मसाले बनके तैयार हो गए हैं और आप देख सकते हैं आलू हमारे बहुत ही बढ़िया फ्लेवरफुल हो गए हैं। और यहाँ मैंने एक बर्तन में पानी डाल के रख ली हूँ और अब हम इसमें Achari mirch डालेंगे। Achari mirch डालकर पानी से हम इसे एक से दो बार अच्छे से धो लेंगे, जिससे मिर्च की सारी धूल और गंदगी साफ़ हो जाएगी। ये मिर्च अभी बाज़ार में बहुत ही बढ़िया और फ्रेश आ रहे हैं, तो आप इस रेसिपी को इस तरीके से मिर्च से ज़रूर बनाएं। और अब हम एक टॉवल लेंगे और टॉवल से मिर्च के सारे मॉइस्चर या पानी को इस तरीके से दबाते हुए पोंछ लेंगे। और आप देख सकते हैं मिर्च हमारा काफ़ी अच्छा और साफ़ हो गई है। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और टॉवल को हम साइड में रखेंगे। और अब हम एक इस तरीके से नाइफ़ लेंगे और मिर्ची के बीच में से हम इस तरीके से कट लगा लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मिर्च काफ़ी छोटे साइज़ की है, तो इसमें हल्के बीज है। ये मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है, तो अगर आप हल्का तीखा खाते हैं तो इस मिर्च के बीज को निकाल सकते हैं या आप इसमें भी रहने दें तो इसका तीखा फ्लेवर भी अच्छा लगता है। यहाँ मैं कुछ मिर्च के बीज निकाल रही हूँ और कुछ के रहने ही दूँगी। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारे मिर्च को बीच में से कट लगा लिया है। और अब हम मसाले लेंगे और आलू के मसाले को इस तरीके से मिर्ची के बीच में हम इस तरीके से फील कर देंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने आलू के मसाले को अच्छे से मिर्ची में
दबाते हुए अच्छे से भर लेंगे।
सेम तरीके से सारे मिर्च में मसाले भर लेंगे। यहाँ मैं आपको दूसरा भी तरीका दिखाती हूँ। एक और मिर्ची लेंगे और इसमें मसाले को अच्छे से भर लेंगे और अब हम इसे अच्छे से दबा लेंगे जिससे इसका स्टफिंग निकले ना। और अब हम मसाले लेंगे और मिर्ची के इस तरीके से ऊपर भी हम मसालों का लेयर लगा देंगे, जिससे हमारे रेसिपी या नाश्ता और भी ज़्यादा testy और यूनिक बनेगी। और आप देख सकते हैं यहाँ मैं मिर्ची के ऊपर भी मसाला अच्छे से लगा ली हूँ। और आप देख सकते हैं सेम तरीके से यहाँ मैंने सारे मिर्ची को अच्छे से भर ली हूँ। और अब यहाँ मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दी हूँ। तेल हमारा काफ़ी अच्छे से गरम हो गया है, तो हम इस तरीके से चम्मच से चेक कर लेंगे। यहाँ मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखी हूँ और अब हम एक चम्मच तेल लेंगे और बेसन के बैटर में डालेंगे और गरम तेल को बैटर में डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम बैटर में स्टफ्ड मिर्च डालेंगे और इसे अच्छे से बेसन में डिप कर लेंगे, जिससे मिर्च अच्छे से बेसन में कवर हो जाएगा। और अब हम मीडियम हॉट ऑयल में हम मिर्ची को इस तरीके से फ्राई होने के लिए रखेंगे और गैस का फ्लेम इस तरह इस टाइम पे हम मीडियम रखेंगे, जिससे मिर्ची हमारे अंदर तक भी अच्छे से सिकेंगे। और अब हम इसे पलट देंगे और अब हम साइड में एक और इस तरीके से बेसन के मिर्ची डालेंगे और इसे भी हम मीडियम हॉट ऑयल में फ्राई होने देंगे, जिससे मिर्ची हमारे अंदर तक बढ़िया से फ्राई भी होंगे और सिकेंगे भी।
इस तरीके से जब भी आपका कुछ अलग चटपटा और testy खाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को झटपट से बना सकते हैं। और ये रेसिपी आपके मेहमान हो या घर में बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई।
और आप देख सकते हैं मिर्ची बड़े हमारे फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इसे ऑयल में से निकाल लेंगे और इसे प्लेट में ठंडा होने के लिए रखेंगे। सेम तरीके से यहाँ मैंने सारे मिर्ची वड़े बना के तैयार कर ली हूँ। तो चलिए अब हम इसे गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो इस तरीके से आप इंस्टेंट और इजी मिर्ची बड़े बना सकते हैं और आपको मैं कट करके दिखा रही हूँ, ये अंदर से भी बिल्कुल परफेक्ट सिके हैं। और आप देख सकते हैं हमारा मिर्ची बड़ा देखने में जितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खाने में ये उससे भी कहीं ज़्यादा testy होता है। इस तरीके से आप इस मिर्ची की न्यू रेसिपी को घर पे ट्राई करेंगे तो आपके घर वाले समोसा कचौड़ी सभी भूल जाएंगे। तो इस मिर्ची भज्जी को आप ठंड हो या बारिश हो कभी भी आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और इजी और न्यू रेसिपी में। Thanks.